Hello friends, welcome to LS food life. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्रिस्पी डोसा रेसिपी और इसे आप सुबह की नाश्ता में फटाफट बना के सर्व कर सकते हैं। ये बनाने में जितना आसान है, टेस्ट उतना ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। और इसे हम बनाएंगे मुरमुरा से। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, मतलब शुरू करते हैं। और वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा देखिए। तो मुरमुरा की डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप मुरमुरा ले लिया है और ये एक कप से ज़्यादा नहीं होंगे। तो इसे हम क्या करेंगे, पानी में भिगो के रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बर्तन में पानी ले लिया है और इस मुरमुरा को हम पानी में डाल देंगे और इसे हाथ से थोड़ा सा इस तरह से मसल लेंगे ताकि इसमें रेत व मिट्टी होंगे वो नहीं रहेंगे, क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं जब मुरमुरा रेत से बनाए जाते हैं तो इसमें रेत तो होंगे और जो थोड़ा बहुत मिट्टी होंगे वो भी नहीं होंगे धोने से। तो इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे ताकि रेत और मिट्टी ना हो और मुरमुरा थोड़ा फूल जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक दूसरा बर्तन ले लिया है और इसमें हम एक कप सूजी डाल देंगे। और ये पतला सूजी है, अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप मोटी सूजी भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक कप दही। ये नॉर्मल दही है, ज़्यादा खट्टा नहीं है। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, कटोरे के धो के जो भी कटोरे में दही लगा हुआ है वो यूज़ हो जाएंगे और वेस्ट नहीं होंगे। सूजी और दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम ढक के रख देंगे ताकि सूजी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, फूल जाए। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। दो बड़ी चम्मच रिफाइंड ऑयल गरम कर लेंगे। आप चाहे तो कुकिंग का दूसरा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। जब तेल गरम हो जाए इसमें हम डालेंगे आधे छोटे चम्मच चना के दाल, या फिर आप एक चम्मच भी चना के दाल यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच उड़द दाल और एक छोटे चम्मच इसमें हम डालेंगे ब्लैक सरसों। जो भी अभी इंग्रेडिएंट्स हमने यूज़ किया, सरसों, चना और उड़द दाल, उसे हम 30 सेकेंड सौटे कर लेंगे, मतलब इसे हम 30 सेकेंड भून लेंगे ताकि तीनों का जो फ्लेवर है वो तेल पे आ जाए। 30 सेकेंड के बाद इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। तीखा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे 10 से 12 करी पत्ता। अगर आपके पास करी पत्ता है तो डालिए, मतलब यूज़ कीजिए, या फिर आप स्किप कर सकते हैं। करी पत्ता और हरी मिर्ची को हम कुछ सेकंड भून लेंगे ताकि जो करी पत्ता और हरी मिर्ची का फ्लेवर है वो तेल पे आ जाए। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को लंबाई में काट लिया है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी यूज़ कर सकते हैं। प्याज को हम हल्का भून लेंगे ताकि प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाए और प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप प्याज स्किप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है और जो प्याज का कलर है वो भी चेंज हो चुका है। तो इससे ज़्यादा प्याज को हम नहीं भुनेंगे, इतना ही इनाफ है। फिर हम इसमें डालेंगे उबले आलू। तीन आलू को मैंने उबाल के पहले ही रख दिया था ताकि आलू थोड़ा ठंडा हो जाए और आलू का हम इस तरह से तोड़ के फिर डालेंगे। आप चाहे तो बारीक काट के भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप काट के डालेंगे तो उसका स्वाद अलग होते हैं और इस तरह से तोड़ के डालने से इसका स्वाद बिल्कुल ही अलग होते हैं। आप इस तरह से करके देखिए, टेस्ट भी अलग है और जो स्वाद है वो भी बहुत ही डिफरेंस होते हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक यूज़ करें। और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसमें हल्दी पाउडर और नमक के अलावा कोई भी मसाला हमने यूज़ नहीं किया है। तो हल्दी और नमक को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बगैर ढके इसे हम एक दो मिनट कुक कर लेंगे, मतलब पका लेंगे, ताकि हल्दी का जो कच्चा फ्लेवर है वो ना रहे। और इसमें अगर आप चाहे तो, अगर आपको पसंद है, इसमें धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और Well Icon को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप Well Icon को प्रेस नहीं करेंगे मेरे वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। तो प्लीज़ Well Icon को ज़रूर प्रेस कर दें। तो आलू का सब्जी हमारा बन चुका है, आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है, दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो इसे हम एक कटोरे में निकाल लेंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो आप देख सकते हैं जो मुरमुरा हमने भिगो के रख दिया था वो फूल भी चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। तो इसे हम क्या करेंगे, छन्नी में छान लेंगे। तो मैंने एक बर्तन में छन्नी रख दिया है और इस तरह से हम छान लेंगे और थोड़ा सा ऊपर से पानी डालेंगे। अगर मिट्टी व रेत होंगे वो नहीं रहेंगे। और हाथ से थोड़ा सा इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि अगर मुरमुरा में पानी होंगे वो नहीं रहेंगे, वो निकल जाएँगे नीचे से। तो ये हमारा 10 से 15 मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं सूजी फूल चुका है, सॉफ्ट हो चुका है और जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है सूजी का, क्योंकि सूजी सॉफ्ट होने के बाद वो थोड़ा सा इंक्रीज होता है, मतलब डबल हो जाता है। एक मिक्सी का जार ले लेंगे और मुरमुरा को हम इस मिक्सी में डाल देंगे, मतलब ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसमें हम डालेंगे सूजी, जो सूजी हमने भिगो के नहीं रखा था, मतलब दही और सूजी के साथ जब हमने मैरिनेट करके रख दिया था, वो हम इसका मिक्सी का जार में डाल देंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे ताकि, क्योंकि आप देख ही सकते हैं ये थोड़ा गाढ़ा है तो ग्राइंड होने में थोड़ा दिक्कत आएगा, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। और मुरमुरा को और सूजी को हम अच्छी तरह से थोड़ा मिक्स कर लेंगे ताकि पानी जो ऊपर का है ना वो बाहर ना निकले मिक्सी से, इस तरह से। और मिक्सी का ढक्कन लगा देंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि पीस लेंगे।
तो आप देख सकते हैं ये ग्राइंड हो चुका है और कितना स्मूथ है। मैंने एक बर्तन ले लिया है और इस में हम मुरमुरा और जो सूजी हमने ग्राइंड किया ना वो हम डाल देंगे। और आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे मिक्सी को धो के, ताकि जो मिक्सी में लगा हुआ है वो यूज़ हो जाएँगे, वेस्ट नहीं होंगे। और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है, ना ही मुरमुरा के कोई पीस है इसमें, बिल्कुल नहीं है, अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक का हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे बैटर के साथ। और जब नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे मीठी सोडा भी कहा जाते हैं। और बेकिंग सोडा आप डोसा बनाने से कुछ सेकंड पहले यूज़ कीजिए, ताकि बेकिंग सोडा डालने के बाद आप तुरंत डोसा बना सकें। अगर आपको लगता है बैटर थोड़ा ज़्यादा है तो आप हाफ मतलब आधा में आप बेकिंग सोडा यूज़ कीजिए और आधा आप फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, आप बाद में भी बना सकते हैं। तो बेकिंग सोडा को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे बैटर के साथ। तो आप देख सकते हैं बेकिंग सोडा अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। और आप इसमें चाहे तो दो चम्मच मैदा या फिर दो चम्मच आप बेसन यूज़ कर सकते हैं। और जो बैटर का थिकनेस है वो परफेक्ट है डोसा के लिए, ना गाढ़ा है ना पतला है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए चलते हैं डोसा बनाने के प्रोसेस में। थोड़ा सा तेल लगा लेंगे पैन पे, या पैन भी कह सकते हैं, तवा भी कह सकते हैं आप। तो इसमें हम थोड़ा सा ब्रश से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे तेल, ताकि डोसा चिपके ना। और इसे हम एक या दो चम्मच बैटर डालेंगे और चम्मच से ही हम इस तरह से फैला देंगे ताकि ये फैल जाए अच्छी तरह से। और इसे आप लो फ्लेम पे ही कुक कीजिए, मतलब पकाइए, क्योंकि आप हाई फ्लेम पे इसे आप कुक करेंगे तो क्या होगा, ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे और ये चिपक जाएँगे और इजीली तवा को नहीं छोड़ेंगे। इस बात के ध्यान रखिए, इसे लो फ्लेम पे ही कुक करनी है, हाई फ्लेम पे नहीं। और जब हल्का सा क्रिस्पीनेस आ जाए, कलर चेंज हो जाए, जाली जाली बन जाए, आप देख सकते हैं जाली जाली बन, ऊपर जाली जाली दिख रहा है ना आपको, क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा यूज किया और बेकिंग सोडा क्या कहते हैं वो थोड़ा फूल भी जाते हैं, सॉफ्ट होती है और जाली जाली बना देते हैं। आप देख ही सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा तेल ब्रश से ग्रीस कर लेंगे ऊपर भी और इसे हम और थोड़ी देर कुक होने देंगे ताकि ये अच्छी तरह से कुक हो जाए और क्रिस्पी हो जाए। तो ये देखिए डोसा हमारा तैयार है और ये कितने क्रिस्पी बनी है। आपको मैं दूसरा भी बना के दिखाती हूँ। पहले हम दो चम्मच बैटर डालेंगे और इसे हम फैला देंगे चम्मच की सहायता से। आप चाहे तो कटोरे से भी डाल सकते हैं और कटोरे से भी इसे फैला सकते हैं। और फिर ऊपर से थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए और टेस्टी होती है बहुत ही ज़्यादा। आप बना के दे और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और इसमें ज़्यादा तेल भी यूज़ नहीं किया हमने, बहुत ही कम तेल मैंने यूज़ किया है। डोसा हमारा सारा बन चुका है। तो चलिए चलते सर्व करने के प्रोसेस में। और आप इस डोसा को सुबह के ब्रेकफास्ट में बना के मतलब नाश्ता में बना के आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और कोई कहेंगे भी नहीं ये मुरमुरा से बना हुआ डोसा है और ये कितना क्रिस्पी है। और जो आलू हमने बना के रखे ना, वो हम साइड में रख देंगे। आप चाहे तो इस आलू के साथ इसे सर्व कीजिए या फिर आप सांभर के साथ सर्व कीजिए, लेकिन ये आलू के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। अब बना के देखिए और खा के देखिए, इसका टेस्ट बिल्कुल ही अलग है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और बहुत ही जल्दी आप बना के सुबह सर्व कर सकते हैं। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस channel में नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते। तो इस क्रिस्पी डोसा का आप इंजॉय कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.